Hello friends, my name is Dharmendra Verma और आप देख रहे हैं Verma technical learning. Computer MCQ question all exam के लिए पूछे जाते हैं। For example data entry operator, SSC, bank, cgpsc, UPPSC and railway. Computer के ए टू जो क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन के आंसर एक ही वीडियो में मिलने वाले हैं, तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा कंप्यूटर एमसीक्यू क्वेश्चन है, कंप्यूटर के आविष्कारक कौन है? तो सही आंसर इसका क्या है? Charles Babbage. Charles Babbage computer के आविष्कारक कौन है? Charles Babbage. सबसे पहला कंप्यूटर का नाम क्या था? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? ENIAC, A N I A C, ENIAC. सबसे पहला कंप्यूटर का नाम क्या है? ENIAC, E N I A C, ENIAC. आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई है? तो सही आंसर क्या है? 1946। आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम 1946 में हुई है। कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब से आई? 1960। कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब से आई? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? 1960। कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? संगणक। संगणक। कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? तो आंसर में आप लोग क्या टिक मार लगाओगे? संगणक। कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? 2 दिसंबर। कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो सही आंसर इसका है 2 दिसंबर। कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? 2 दिसंबर। सीपीयू का पूर्ण रूप क्या है? Central processing unit. CPU का फुल फॉर्म क्या है? तो फिर आप लोग आंसर में क्या लिखोगे? Central processing unit. CPU का फुल फॉर्म है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। इनमें से कौन सर्च इंजन नहीं है? गूगल, याहू, बैजू, वॉम अल्फा। तो सही आंसर इसका क्या है? वॉल्फ्राम अल्फा। इनमें से सर्च इंजन नहीं है वॉल्फ अल्फा। निम्न में से कौन इनपुट इकाई है? माउस, कीबोर्ड, स्कैनर, इनमें से सभी। तो ये सभी इनपुट है, तो फिर ये इनमें से सभी इसका आंसर आ जाएगा। इनमें से सभी, माउस, कीबोर्ड, स्कैनर।
एक किलो बाइट कितने बाइट के बराबर होता है? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? एक हज़ार चौबीस बाइट। एक किलो बाइट कितने बाइट के बराबर होता है? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? दो एक हज़ार चौबीस बाइट। एक हज़ार चौबीस बाइट एक किलो बाइट के बराबर होता है। एक गीगा बाइट कितने बाइट के बराबर होता है? तो एक हज़ार चौबीस एम बी होता है। एक हज़ार चौबीस एम बी मतलब एक गीगा बाइट के बराबर होता है। एक हज़ार चौबीस एम बी मतलब एक गीगा बाइट। कंप्यूटरों में प्रयुक्त आईसी चिप बनते हैं, किससे बनते हैं? सिलिकॉन से। कंप्यूटर में प्रयुक्त आईसी चिप बनते हैं सिलिकॉन से। इंटरनेट के पते पर एच टी टी पी का सही विस्तृत रूप क्या है? एच टी टी पी का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका सही आंसर होगा hyper text transfer protocol. Hyper text transfer protocol H T T P का फुल फॉर्म। किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्रायः कौन सी होती है? लोगो। किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा नियुक्त भाषा प्रायः कौन सी होती है? लोगो।
एक सुहाया निजी कंप्यूटर जो आपकी गोद में रखने लायक छोटा सा होता है क्या कहलाता है? Notebook computer.
एक सुवावा निजी कंप्यूटर जो आपकी गोद में रख लायक छोटा सा होता है क्या कहलाता है? Notebook computer. कोडांतरक एक प्रोग्राम है, वह निम्नलिखित में से किससे प्रोग्राम का रूपांतरण है? तो इसका सही आंसर होगा कोटांतरण से मशीन तक। कोटांतरण एक प्रोग्राम है, वह निम्नलिखित में से किस प्रोग्राम का रूपांतरण है? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? कोडांतरण से मशीन तक। मल्टी प्रोसेसिंग होती है एक से अधिक प्रोसेसर द्वारा। मल्टी प्रोसेसिंग होती है एक से अधिक प्रोसेसर द्वारा। मल्टी प्रोसेसिंग होती है एक से अधिक प्रोसेसर द्वारा। निम्नलिखित में से ऑप्टिकल मेमोरी है सी डी रोम। निम्नलिखित में से ऑप्टिकल मेमोरी है सी डी रोम। सीपीयू में कंट्रोल मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होते हैं? अर्थमेट्रिक या फिर लॉजिक। सीपीयू में कंट्रोल मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होते हैं? तो आंसर में आप लोग क्या मेंशन करोगे? Arithmetic logic. सीपीयू के एएलयू में होते हैं रजिस्टर। सीपीयू के एएलयू में होते हैं रजिस्टर। सीपीयू के एएलयू में होते हैं रजिस्टर। गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें प्रयोग किया जाता है एएलयू।
गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? ए एल यू। एक हार्डवेयर डिवाइस जो डाटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है, कौन करता है? प्रोसेसर। एक हार्डवेयर डिवाइस जो डेटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है, प्रोसेसर। प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग हैं। पहला है ए एल यू, दूसरा है कंट्रोल यूनिट और तीसरा है रजिस्टर। प्रोसेसर के तीन मुख्य पार्ट है, तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? A L U, control unit और रजिस्टर। सीपीयू और इनपुट आउट के बीच सिग्नलों के मूवमेंट को कौन नियंत्रण करता है, कौन कंट्रोल करता है? तो इसका आंसर में आएगा कंट्रोल यूनिट। सीपीयू और इनपुट आउटपुट के बीच सिग्नलों के मूवमेंट को कंट्रोल यूनिट कंट्रोल करता है। कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का फंक्शन है गणनाएँ और प्रोसेसिंग करता है। कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का फंक्शन है गणनाएँ और प्रोसेसिंग करता है। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का बुनियादी कार्य नहीं है? टेक्स्ट को स्कैन करना। लिखे हुए टेक्स्ट को स्कैन नहीं करता है कंप्यूटर। निम्नलिखित में कौन सा कंप्यूटर बुनियादी कार्य नहीं है? टेक्स्ट को स्कैन करता है। परिचालन संपन्न करता है, तो क्या आएगा आंसर में? अर्थमेटिक। परिचालन संपन्न करता है अर्थमेटिक। कंप्यूटर में अधिकांश प्रोसेसिंग किसमें होती है? सीपीयू। कंप्यूटर में अधिकांश प्रोसेसिंग किसमें होती है? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? सीपीयू। कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है? अंडरस्टैंडिंग। कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है? तो प्रोसेसिंग तो करता ही है, इनपुटिंग करता ही है, आउटपुटिंग करता ही है, बस वो कौन सा कार्य नहीं करता? अंडरस्टैंडिंग। प्रमुख मेमोरी किसके समन्वय से कार्य करती है? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? सीपीयू। प्रमुख मेमोरी किसके समन्वय से कार्य करती है? सीपीयू के जरिए कार्य करती है। माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे कहा जाता है माइक्रोचिप। माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे कहा जाता है माइक्रोचिप। कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम है आउटपुट। कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम है आउटपुट।
इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है सीपीयू के द्वारा। इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है सीपीयू के द्वारा। प्रोसेस्ड डेटा को कहते हैं प्रोसेस। प्रोसेस्ड डेटा को कहते हैं प्रोसेस। प्रोसेस्ड डेटा को कहते हैं प्रोसेस। सीपीयू का मुख्य घटक है ये सभी। Control unit, memory, arithmetic logic unit. CPU का मुख्य घटक है control unit, memory, arithmetic logic unit. Computer की क्षमता है सीमित। कंप्यूटर की क्षमता है सीमित। कंप्यूटर की क्षमता है सीमित।
कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है? कृत्रिम। कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? कृत्रिम। मनुष्य की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में होती है सामान्य। मनुष्य की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में होती है सामान्य। मानव मन तथा कंप्यूटर में किसकी गति अधिक है? मानव मन। मानव मन तथा कंप्यूटर में किसकी गति अधिक है? तो आंसर में क्या आएगा? मानव मन। ईडीपी क्या है? इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग। ईडीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? Electronic data processing. कंप्यूटर में सूचना किसे कहा जाता है? एकत्रित डेटा को। कंप्यूटर में इंफॉर्मेशन किसे कहा जाता है? एकत्रित डेटा को। कंप्यूटर में डेटा किसे कहा जाता है? तो आंसर में क्या आ जाएगा? चिन्ह व संख्यात्मक सूचना को। कंप्यूटर में डेटा किसे कहा जाता है? चिन्ह व संख्यात्मक सूचना को। इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? सीपीयू। इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? सीपीयू के द्वारा किया जाता है। कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं? इनपुट। कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं? इनपुट।
एटीएम क्या होता है? बिना स्टाफ के नकदी देना। एटीएम क्या होता है? ऑटोमेटिक टेलर मशीन इसका फुल फॉर्म होता है और यहाँ पे ऑप्शन है बिना स्टाफ के नकदी देने।
कंप्यूटर प्रोसेस द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए जाते हैं डेटा। कंप्यूटर प्रोसेस द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए <coughs> जाते हैं डेटा। एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हुए प्रोसेस करता है उसे कहते हैं प्रोसेसर।
एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हुए प्रोसेस करता है उसे प्रोसेसर कहते हैं। प्रथम गणना यंत्र है अबैक्स। अबैक्स। प्रथम गणना यंत्र है अबैक्स। पैकमैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर किस काम के लिए बनाया गया था? खेल के लिए। पैकमैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर किस काम के लिए बनाया गया था? तो सही आंसर क्या आ जाएगा? खेल। किसने प्रथम मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण किया था? Blaise Pascal. किसने प्रथम मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण किया था? तो आंसर में क्या आ जाएगा? Blaise Pascal. इनमें से पंच कार्ड का आरंभ किया था, इनमें से कोई नहीं। जैकवार्ड ने भी, पासरस ने और पास्कल, इन तीनों ने पंच कार्ड का आरंभ किया है, इनमें से कोई नहीं। कंप्यूटर के बुनियादी संरचना का विकास किया था चार्ल्स बेबेज। कंप्यूटर के बुनियादी संरचना का विकास किया था चार्ल्स बेबेज। इनमें से कौन सा सबसे बड़ा, तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर है? Super computer. इनमें से कौन सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर है? तो आप आंसर में नोट करेंगे सुपर कंप्यूटर। सामान्यतः रूप से प्रयुक्त किए जाने वाला कंप्यूटर है डिजिटल कंप्यूटर। कौन सा कंप्यूटर है? Digital computer. सामान्यतः रूप से प्रयुक्त किए जाने वाला कंप्यूटर है digital computer. C R A Y का क्या है? Super computer. C R A Y क्या है? Super computer. Multi programming का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर से शुरू हुआ था? तृतीय पीढ़ी से शुरू हुआ था। मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर से शुरुआत हुआ था? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? तृतीय पीढ़ी। विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर कब बना? 1976। विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर कब बना? 1976। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम क्या नाम है? सिद्धार्थ। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का क्या नाम है? सिद्धार्थ।
सबसे तेज कंप्यूटर होता है सुपर कंप्यूटर। सबसे तेज कंप्यूटर होता है सुपर कंप्यूटर। माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? तो आप लोग आंसर में क्या लिखोगे? चतुर्थ पीढ़ी। माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? चतुर्थ पीढ़ी। भारत में निर्मित परम कंप्यूटर किस प्रकार का कंप्यूटर है? तो वो किस प्रकार का कंप्यूटर है? Super computer. Bharat में निम्नलिखित परम कंप्यूटर किस प्रकार का कंप्यूटर है? Super computer.
गणना संयंत्र एकाबास का आविष्कार किस देश में हुआ है? तो उसका आविष्कार हुआ है चीन में।
गणना संयंत्र एकाबास का आविष्कार किस देश में हुआ है? चीन में हुआ है। I M A C एक प्रकार का मशीन है। A M A I A I M A C एक प्रकार का मशीन है। एनालिस्ट इंजन का निर्माण किसने किया था? चार्ल्स बेबेज ने। चार्ल्स बेबेज ने एनालिस्टिक इंजन का निर्माण किया था चार्ल्स बेबेज। सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग किसने किया था? जोसेफ मेरी। सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग किसने किया था? तो आंसर में क्या आ जाएगा? जोसेफ मेरी। कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? Von Neumann. Von Neumann. Computer के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? Von Neumann. Integrated circuit chip का विकास किसने किया है? J S Kilby. Integrated circuit chip का विकास किसने किया? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? जे एस किल्बी। चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? Iron oxide. चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? Iron oxide. डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? गणना। डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? गणना। डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? गणना। भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया है? तो सही आंसर हो जाएगा सी डैक। सी डैक। निम्न में से तेज कौन सा है? रजिस्टर्स। निम्न में से कौन सबसे ज़्यादा तेज है? तो रजिस्टर्स। किसने पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर एनिको बनाया है? Presser Eckert and John Mauchly. किसने पहला कंप्यूटर एनिको बनाया था? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? Pressburg Eckert and John Mauchly. Dot matrix किस उपकरण की किस्म है? प्रिंटर। डॉट मैट्रिक्स किस उपकरण की किस्म है? तो आंसर में आप लोग क्या लिखोगे? प्रिंटर।
आई होप कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, तो एक लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, रिलेटिव के साथ, ताकि हर कोई इन्फॉर्मेशन ले सके और अपने अपने लाइफ में आगे बढ़ सके। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कीजिए ताकि आपको ऐसी आगे वीडियो मिलती रहे। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my video.